पेरे दारो ये बन ब्रैचो बोलो बन देवी कहां गई पेरे दारो पेरे दारो ये बन ब्रैचो बोलो बन देवी कहां गई ये कुटी कुटी तू ही बतला पहाई धर गई पहाई धर गई रोकर के प्रभू कहने लेगे ये कुटी अब तू ही तो बतला दे मेरी मारानी सीते वो कोल ले गया कहां गई अम्मे कहां जाओ कहां ढूड़ो और कहने लगे ये प्रकती बता जंगान निकी किसे और जखोर धकिशोर गई ये प्रकती बता जंगान निकी किसे और जखोर धकिशोर गई मुझे पतनी प्रतु बाले पती की वे पती फिरताब कहां गई ये कुठी कुठी तुही बतला बहुँ इधर गई क्या इधर गई पैरे धारो हे पन परचो बोलो अमन देवी कहां गई प्रभू रोते हुए कहने लगे भाईया लच्मड तुम सी देखो अकेला कुठीया में छोड करके तुमने बहुत गलत किया अब क्या करो कैसे समझाओं इसे हिरते को और कहने लगे हैं प्रभू जाएं गए लोद्या नंगरी को पूछें इनर नरी समझी प्रेंबैया आप जानते हो कि एक इस्त्री ही घर का हीरा होती है पुरुष को चाए महलों के बाहर एक लोहे की शरिया की तरह रोडों पर पड़ा रहेगा लेकिन कोई फरिक नहीं पड़ेगा लेकिन अपने घर की एक माता और बहन कभी ने उसको एक हीरा का दरजा दिया है जितना उसको छुपा के रखोगे उतने ही हीरा की चमक एक निराली निकलेगी बताया है प्रभू सोच रही है आज मेरी सीते कहां चली गई और मैं अजोत्या पापस जाएंगे तो लोग हमसे क्या कहेंगे मैं क्या जबाब देंगे जाएंगे ये जोत्या नगरी को पूछेंगे इनर नारी शवही बनवासी बन कर चले गए नारी की चिंता करी नहीं कहने लगे प्रभू अलोध्या की नर नारी तो यही कहेंगे कि बन जाने के लिए तो पल में तयार हो गए थे और साथ में एक इस्त्री और ले गए तो पता नहीं कहां चले गए और कों ले गया मेरे कुल का दाग लगया भाईया लज्मण अब क्या करूँ पैरे दारों हे बन ब्रचो पैरे दारों हे बन ब्रचो बोलो बन देवी कहां गए और कहने लगे प्रभू मेरे पिता शुरग को चले गई बेटन की खातिर दपनी हुए सकबीर भाईया घर में अगर कोई घर होता है और कोई घर में अशुव हो जाए तो शायत ये दुनिया वाले बहुत जल्दी सेंस लगा लेते हैं कि हो सकता है कि ये जो उसी के कारण ऐसा हो गया लोग ये बहुत जल्दी बिचार करते हैं मेरे पिता श्वरग को चले गए बेटन की खातिर दपनी हुए नारी भी हां दसे चली कई करता नी बिपतिया कैजी दई पैरे धारों हे बन ब्रचों पैरे धारों हे बन ब्रचों बोलों बन दे भी कहां गए करते हैं करते हैं जो